Hello everyone and welcome to my channel First Homes. मेरा नाम गुरप्रीत सिंह है। आज आपको मैं फाइव मिस्टेक्स बताऊंगा जो नॉर्मली लोग करते हैं flat के कीज लेने के पहले या flat का पोजीशन लेने के पहले, जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। सबसे पहली जो मिस्टेक जो लोग करते हैं पोजीशन लेने के टाइम पे, वो देखते हैं कि बिल्डिंग रेडी हो गई है और जाके बिल्डर को हंड्रेड परसेंट पेमेंट करके आप कीज ले लेते हो। आपको बिल्डर को श्योरली पूछना है कि बिल्डिंग का ओसी आया है कि नहीं। ओसी की कॉपी लेने के बाद ही आपको वहां पे रहने का परमिशन है। बिना ओसी बिल्डर को परमिशन देना भी अलाउड नहीं है और आपको बिल्डिंग में रहना भी अलाउड नहीं है। तो आप ये इंश्योर कीजिए कि बिल्डिंग का ओसी आया है, इसके बाद ही आप रहने को जाइए। सेकेंड मिस्टेक जो लोग करते हैं वो है कि अपना flat पूरी तरह से चेक नहीं करते। आप आपका flat जब आपको रहने जाना है तो उसके पहले आप बिल्डर का एक सुपरवाइजर को लेके flat पूरा चेक कर लीजिए कि flat में काम ठीक से हुआ है कि नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल उसका पेंटिंग ठीक से हुआ है कि नहीं, उसका प्लम्बिंग ठीक से हुआ है कि नहीं, उसके डोर्स और कारपेंट्री वर्क जो है वो ठीक से लगे हैं कि नहीं, उसका स्लाइडिंग का काम है कि ठीक से लगा है या नहीं, इलेक्ट्रिकल वायरिंग ठीक से हुई है, ये सब आप चेक कर लीजिए। पानी प्लम्बिंग में सब जगह पे ठीक से आ रहा है कि ये सब चेक कर चेक कर लेना आपके लिए सेफ्टी होगी। थर्ड मिस्टेक जो लोग ये करते हैं, जो आपको ध्यान रखना चाहिए, वो है कि flat एज पर आपके प्लान बने हैं कि नहीं। आपका जब अग्रीमेंट होता है तो अग्रीमेंट में आपका flat का प्लान लगा होता है जिसपे आप साइन करते हो, तो वो जो प्लान कॉपी है वो प्लान कॉपी के हिसाब से flat है कि नहीं। जैसे हॉल के सामने अगर बालकनी है तो बालकनी का साइज बराबर है कि नहीं, टॉयलेट्स, किचन का साइज सही है, ड्राई एरिया दिया है तो ड्राई एरिया है कि नहीं, ये सब आप ठीक से देख लीजिए। ये सब लोग ज्यादा करके इग्नोर करते हैं और चाबी लेके चले जाते हैं रहने के लिए। ऐसे गलती मत कीजिए। चौथी मिस्टेक जो लोग करते हैं वो ये करते हैं कि कीज ले ली और शिफ्टिंग कर ली। आप रेलेवेंट डॉक्यूमेंट सब लेना बिल्डर से। जैसे आपका सबसे इंपॉर्टेंट है पोजीशन लेटर, ओसी कॉपी, आपकी पेमेंट की रिसिप्ट्स, आपकी मेंटेनेंस की रिसिप्ट्स, और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो मैं आपको आगे दूसरे वीडियो में बताऊंगा। ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको at the time of possession आपके पास होने चाहिए ओरिजिनल। यही आपके flat के आप ओनरशिप के डॉक्यूमेंट्स हैं। पांचवी और आखिरी मिस्टेक जो लोग करते हैं, अगर आपने बिल्डिंग में पार्किंग परचेज की हुई है बिल्डर से, तो आप आपकी पार्किंग पर्सनली जाके चेक करना, पार्किंग नंबर और पार्किंग के जो रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स है वो भी आपको लेने हैं। ये थे पांच मिस्टेक जो नॉर्मली लोग करते हैं। अगर आप ध्यान रखोगे तो आपको बहुत ईजी होगा आगे पोजीशन लेने के बाद में सोसाइटी में कुछ इश्यूज नहीं आएंगे। Thank you very much.